और दोस्तों क्या हाल चाल। तो स्क्रीन पे आपको तीन चीजें दिख रही होंगी, CTET, ncert, evs. अगर आप CTET की तैयारी कर रहे हैं और पर्यावरण अध्ययन का सेक्शन तैयार कर रहे हैं तो आप मान लीजिए कि ncert की जो बुक्स हैं आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाती हैं, क्योंकि CTET क्या करता है, कक्षा तीन चार पाँच की जो evs की बुक है वहाँ से डायरेक्टली क्वेश्चन पूछ लेता है। यहाँ तक कि जो pedagogy के क्वेश्चन है वो भी ncert बुक से ही आते हैं, क्योंकि मैंने पूरा पेपर देखा हुआ है, हर चीज़ चेक की हुई है। तो यहाँ पर इस वीडियो में हम लोग पर्यावरण अध्ययन की जो कक्षा चार की बुक है evs की, वो हम पूरा यहाँ पर इस पूरी बुक को कवर करेंगे, यानी कि एक वीडियो में पूरी ncert कक्षा चार की विद pedagogy, कुछ भी यहाँ पे छूटेगा नहीं। और कक्षा तीन की अगर बात करें उसकी वीडियो हम चैनल पे बना चुके हैं, आपको वीडियो चैनल पे मिल जाएगी, आप वहाँ पे देख सकते हैं। कक्षा पाँच की वीडियो भी आपको नेक्स्ट मिल जाएगी। तो बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है, चलो स्टार्ट करते हैं। और मैं हूं अनुपम राज, ये है चैनल teacherify। अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और आगे बढ़ें। चलो पढ़ते हैं, एक एक चैप्टर पढ़ेंगे, छोड़ेंगे कुछ भी नहीं, ठीक है। तो पहला चैप्टर, सॉरी यहाँ पे हम लोग सेकंड चैप्टर पहले पढ़ेंगे, फर्स्ट बाद में पढ़ेंगे। सेकंड चैप्टर का नाम क्या है, कान कान में। तो कान से रिलेटेड कुछ चीजें होंगी यहाँ पे। देखो पहले पहला पॉइंट क्या है, कुछ जानवरों के कान बाहर दिखाई देते हैं, कुछ के नहीं दिखाई देते हैं। तो सिंपल सी बात है, पक्षी के कान आप नहीं देख सकते, लेकिन मनुष्य के आप देख सकते हैं। आगे देखिए क्या है, पक्षियों के कान दिखते नहीं हैं, लेकिन सिर के दोनों तरफ छोटे-छोटे छेद होते हैं या पंखों से ढके रहते हैं, उन्हीं छेदों की मदद से पक्षी सुनते हैं। सिंपल बात है, क्या कठिन है भाई इसमें। इस क्वेश्चन, इस जो पॉइंट पे क्वेश्चन आया हुआ है, जानवरों की खाल पर जो डिजाइन होते हैं वो क्यों होते हैं। तो वहां पे एक ऑप्शन दिया है CTET में कि जिस, जिस वातावरण में, जिस जलवायु में वो रहते हैं उसके कारण डिजाइन होते हैं। जैसे कि शेर के या बिल्ली के आप देखेंगे अलग डिजाइन होते हैं। तो वो चीज मोस्टली लोगों को लगता है सही है, जबकि वो गलत है। CTET क्या कहता है, CTET कहता है कि अगर आप उनके बाल हटा दो, बिल्ली के बाल हटा दो, चीता के बाल हटा दो, शेर के बाल हटा दो, तो अंदर से सब एक ही जैसे हैं, ना, ना ही इनका कोई रंग है, ना ही इनको कोई डिजाइन बचेगी। सिंपल बात है। तो डिजाइन क्यों है, क्योंकि उनके बाल हैं। सिंपल बात। बहुत छोटी छोटी बातें करी हैं और लोगों को लगता है गलत हो रही हैं वो चीज़ें। देखो अब pedagogy देखो थोड़ी सी, पाठ में आए जानवरों के बारे में जानकारी और बातचीत करें, जैसे कि क्या भोजन वो खाते हैं, किस जगह रहते हैं, और इससे क्या होगा कि बच्चों में संवेदनशीलता विकसित होगी। विकसित करने का आप मौका देंगे उनको, ठीक है, क्योंकि आप उनसे डिस्कस कर रहे हैं। चर्चा करना एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है CTET में, ठीक है। अगला पॉइंट देखो, इस पे भी क्वेश्चन आया हुआ है, जिन जानवरों के बाहर कान दिखाई देते हैं, जिन जानवरों के कान बाहर से दिखाई देते हैं, जैसे कि मैं बात करूं गाय के, तो ये पहचान है कि अगर कान बाहर दिखाई देते हैं तो आप ये समझ लीजिए कि उनके शरीर पर बाल होंगे और वो बच्चे भी देंगे। ऐसे ही अगर बात करें हम मनुष्यों की, क्योंकि हम लोग के तो कान दिख रहे हैं, तो मनुष्य क्या करते हैं, उनके शरीर पर बाल यानी कि रोए होते हैं और वो बच्चे देते हैं। दूसरी पहचान, जिन जानवरों के कान बाहर से दिखाई नहीं देते, जैसे मैंने बताया कि पक्षी, उनके कान छुपे रहते हैं। अब इसकी क्या पहचान है, ये क्या करेंगे, इनके शरीर पर बाल नहीं होंगे। अगर आपको कान नहीं दिख रहे हैं तो आप समझ लीजिए कि इनके शरीर पर बाल नहीं है। अब यहाँ आप सोचोगे कि पक्षी के बाल कहाँ नहीं है, पक्षी के जो हैं वो दिखते हैं, वो पंख हैं, वो बाल में नहीं काउंट किया जाता है और वो अंडे देते हैं, सीधी सी बात है, पक्षी अंडे देते हैं। सांप की बात करें, सांप के कान आपको नहीं दिखते हैं लेकिन वो भी अंडे देते हैं, है ना, सही बात, क्लियर है बहुत चीज आया है पेपर में। बहुत साल पहले धरती पर डायनासोर थे लेकिन अब नहीं है। तो इस चीज़ में इसके इसके बारे में आप डिस्कस करो, करोगे कक्षा में बच्चों के साथ। शिक्षक के लिए कुछ लाइनें बोली गई हैं कि डायनासोर से मिलते जुलते जानवरों के बारे में, जानवरों के नाम बच्चों की समझ के अनुसार अलग अलग हो सकते हैं, क्योंकि डायनासोर ना मैंने देखा ना बच्चों ने देखा, और वो छोटे हैं अभी तो, तो बच्चे क्या है वो अलग नाम ले सकते हैं, तो आप उनको रोके नहीं, जो वो बोल रहे हैं बोलने दें, उनको सोचने का मौका दें। CTET में क्या है, चर्चा करना, सोचने का मौका देना, इन जो जो भी वो बोलें, कुछ भी बोलें, भले ही गलत बोलें, आपको मान के चलना है कि वो ठीक बोल रहे हैं। क्योंकि अगर आप मना कर देंगे बच्चे को कि आप फटाफट बोल दिया अरे बेटा तुम्हारा तो गलत है, तो क्या है अगली बार से क्या बच्चा वो उत्तर देगा कोई? क्या वो अगली बार से वो सोचना स्टार्ट करेगा? नहीं, वो सोचना ही बंद कर देगा। हमें क्या करना है भाई, हमारा काम ये है कि बच्चे सोचें, सोच को विकसित करना है, यही तो हमारा काम है। तो ये चीज़ हमें ध्यान रखनी है कि बच्चे की गलती को हमें टोकना नहीं है, ठीक है। इस तरह से के चित्र बनाकर और कार्यकलाप यानी कि क्रियाकलाप हमें कराने हैं, सिंपल बात है। अब आते हैं चैप्टर वन पे। यहाँ पे pedagogy है, क्लियर ध्यान से सुनना प्लीज। चलो चले स्कूल चलते हैं भाई। वल्लम क्या है, पेपर में आया हुआ है। केरल के कुछ भागों में बच्चे पानी को पार करने के लिए वल्लम एक लकड़ी की छोटी नाव है, उसको उसमें बैठ के स्कूल तक पहुंचते हैं। तो वल्लम क्या है, एक छोटी लकड़ी की बनी नाव है जो मुख्य रूप से केरल में यूज की जाती है। रेगिस्तान की बात करें तो बहुत दूर दूर तक भाई रेत नजर आती है। दिन में बहुत ही गर्मी होती है, खूब तपती है, क्योंकि जो रेत है वो जल्दी ही गर्म हो जाती है और जल्दी ही ठंडी जाती है। इसलिए रेगिस्तान की जो रातें होती हैं बहुत ठंडी होती हैं और दिन बहुत ही ज़्यादा गर्म होते हैं। वहाँ पे ऊँट चलता है क्योंकि ऊँट के पाँव गद्देदार होते हैं जो वहाँ चलने के लिए उसको अनुकूल बनाते हैं। सिंपल बात है, सबको पता होगा। शिक्षक के लिए कुछ बात है यहाँ पे, जानवरों को गाड़ी खींचते समय कैसा महसूस होगा, जानवरों के प्रति संवेदनशीलता पर चर्चा करें।
तो अगर आप और मैं एक शिक्षक हूँ तो बच्चे से डिस्कस करेंगे कि आप सोचो कि अगर किसी के गधे के ऊपर आप बोझा लाद दिए, बैल के ऊपर आप हल चला दे रहे हैं उसको, है ना, चला रहे हैं, तो क्या जानवर क्या क्या महसूस करता होगा या जानवर क्या सोचता होगा। इस चीज़ को आप बच्चे के सामने रखें और उनसे चर्चा करें, इंपॉर्टेंट है। आगे बढ़ते हैं। स्कूल पहुंचने के लिए बच्चों द्वारा प्रयोग किए जाने वाले साधनों पर चर्चा करें, संभावित खतरों को पहचानें, सुरक्षा पक्षों पर भी चर्चा करें। यहाँ पे क्या हो रहा है कि हम बच्चों के अनुभव जानने की कोशिश कर रहे हैं कि बच्चा कैसे विद्यालय पहुंचता है, किन किन परिस्थितियों से गुजरता है और अगर कुछ खतरनाक रास्ते यूज करता है तो वो सुरक्षा पक्ष उसके क्या हो सकते हैं। क्या करना है हमें, चर्चा करना है, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़। पर्यावरण को नुकसान ना पहुंचाने वाले यातायात के साधनों पर भी हम चर्चा कर सकते हैं, जैसे कि धुएं वाले जो हमारा जो डीजल पेट्रोल है इनसे बचना, या फिर बहुत सी चीज़ें हैं जिनसे हमें यातायात के साधनों में चर्चा करनी चाहिए। पाठ में सजा नहीं, एक कविता है, सजा नहीं का मतलब है सजा नहीं देना है, तो इसकी इस उद्देश्य कविता का जो उद्देश्य है सजा देने की प्रवृत्ति को कम करना है। देखो शिक्षक क्या होते हैं, बच्चे ने थोड़ी सी गलती कर दी, धड़ाक से लगा दिया एक, नहीं करना है भाई हमें, ये गलती है, शिक्षकों की गलती है। तो इस चीज़ पर बच्चों के साथ बातचीत करो पहले कि भाई आप गलती नहीं करोगे तो हम क्यों मारेंगे, है ना। यानी कि अगर गलती करे भी तब भी नहीं मारना है, सीधी सी बात तो ये है। लेकिन फिर भी बच्चों से बातचीत करने से क्या होगा कि वो आत्म अनुशासन की बात वहां पर आ जाएगी कि बच्चे अगर आप थोड़े सा अपने आप में अनुशासन रखो, कक्षा अच्छी चलेगी। इन सब चीज़ों को आप डिस्कस करो, ठीक है। वैसे तो जो अनुशासन वर्ड है वो थोड़ा सा कंट्रोल्ड है, यानी कि विकास को रोकता है। कैसे? देखो अनुशासन, जहाँ पे अनुशासन का मतलब होता है किसी चीज़ को बच्चों को खेलने से मना करना, शांत बैठने के लिए बोलना, यही अनुशासन है। बच्चा शांत बैठा है तो आप कहोगे कि बच्चा अरे वाह क्या बात है, कितना अनुशासित बच्चा है, लेकिन बच्चा अपने विचार प्रस्तुत नहीं कर पा रहा है, वो अपनी सृजनात्मकता नहीं दिखा पा रहा है, वो जो उसकी जो खेलने की प्रवृत्ति है वो छुप जा रही है, है ना। तो अनुशासन एक गलत तरीका होता है, लेकिन थोड़ा सा तो आत्म अनुशासन बच्चे में रखना चाहिए, ठीक है। समझ आ गया मेरा पॉइंट क्या है। आगे बढ़ते हैं। लेसन थ्री, नंदू हाथी। हाथी के बारे में CTET में कई बार, हर बार एक क्वेश्चन आता है, तो देख लेते हैं। एक बड़ा जो हाथी होता है, वयस्क हाथी, एक दिन में सौ केजी किलो, सौ यानी एक कुंटल लगभग लगभग पत्ते खा लेता है, झाड़ियाँ खा लेता है। यह बहुत ही कम आराम करता है, लेकिन ये पूरे एक दिन में केवल दो से चार घंटे ही सोता है। हम लोग की देख लो, आठ घंटे दस घंटे पूरे जाएं, नींद ही नहीं पूरी होती। हाथी की तरह बनो भाई, दो घंटे चार घंटे ही सोने हैं। हाथी को पानी या कीचड़ से खेलना बहुत भाता है। क्यों? क्योंकि इसकी बॉडी जो होती है ब्लैक होती है और ब्लैक बॉडी ज़्यादा हीट को अपनी तरफ आकर्षित करती है।
ठीक है। तो अपने शरीर को ठंडक रख, ठंडा रखने के लिए वो पानी या कीचड़ से खेलता है। उसके कान जो होते हैं वो भी पंखे के जैसे होते हैं, वो हिलाता रहता है अपने आप को ठंडा रखने के लिए। सिंपल बात है। अब इंपॉर्टेंट चीज़ आती है क्या, हाथियों के जो झुंड होते हैं उनमें केवल और केवल हथनियाँ और बच्चे रहते हैं, यानी कि फीमेल जो हाथी होती हैं, फीमेल एलिफेंट रहते हैं और केवल और केवल बच्चे रहते हैं। क्यों? क्योंकि जो वयस्क हाथी होता है, यानी कि 14-15 साल के बाद इस झुंड में रहते हैं, जो वयस्क हाथी, मेल हाथी जो होता है, फिर इस झुंड को छोड़ के चला जाता है और अकेले रहता है मेल हाथी। बाकी फीमेल और बच्चे एक साथ रहते हैं। एक और चीज़, झुंड की जो भाई एक ग्रुप में रहते हैं ना, तो ग्रुप, ग्रुप है तो ग्रुप का एक लीडर भी होगा। लीडर कौन होगा? सबसे बुजुर्ग हाथिनी, यानी कि जो बुजुर्ग फीमेल होगी उस झुंड की, झुंड की नेता होगी। और एक झुंड में कितने लोग होंगे? 10 से 12 लोग और बच्चे। ये चीजें CTET में एक एक चीज करके पूछी है यार, ध्यान से पढ़ो। आगे बढ़ते हैं, अमृता की कहानी देख लेते हैं क्या है। लेसन 4, खेजड़ी। खेजड़ी एक पेड़ है, रेगिस्तानी इलाके में खूब पाया जाता है। इसे ज्यादा पानी की आवश्यकता नहीं होती है। बहुत प्रॉपर्टीज हैं इस खेजड़ी के पेड़ की। देखो क्या है, इसको कम पानी की आवश्यकता है, इसकी पेड़ की छाल से दवा बनाती बनती है, दवा बनाने के काम आती है। इसकी जो लकड़ी होती है इसको कीड़ा भी नहीं लगता है, ये एक इंपॉर्टेंट चीज हो गई। इसकी पेड़ की जो फलियां होती हैं इसकी सब्जी भी बनाई जाती है। दूसरी चीज, पत्तियां जो है वहां पर रहने वाले जानवर खाते हैं। और एक ये छायादार पेड़ है। यार कितनी प्रॉपर्टीज हैं, ठीक है। आगे देखते हैं, बच्चों को बड़ों के से जानवरों और कीड़े मकोड़ों के बारे में जानकारी प्राप्त करने के लिए प्रेरित करें। क्यों प्रेरित करना है? क्योंकि आप ऐसा नहीं करें कि आप बच्चों को जानवर के बारे में बता दें कि हाँ बेटा हाथी ऐसा है वैसा है, ये नहीं। आप बच्चों से कहो कि आप दूसरों से, अपने बड़ों से, अपने परिवार से जाके पूछिए। क्या होगा इससे? बच्चे के अंदर पूछने की जो एक, एक क्वेश्चन, प्रश्न पूछना एक अच्छी चीज़ होती है बच्चे के लिए, ठीक है, सभी के लिए, हम लोग के लिए भी है। तो प्रश्न पूछने के लिए उनको विकसित करना या फिर चर्चा करने के लिए, क्योंकि जब पूछेंगे तो चर्चा होगी, है ना, ये सब चीज़ें हमें करनी है। आगे देखो, खेजलड़ी गांव है एक, जो खेजड़ी पेड़ है ना, उसी के नाम पे खेजलड़ी गांव पड़ गया, क्योंकि वहां पे बहुत से खिचड़ी के पेड़ हैं। राजस्थान के जोधपुर में है ये गांव और बहुत से पेड़ होने के कारण इसका नाम पड़ गया है। 1730 ईस्वी में, 1730 ईस्वी में अमृता विश्नोई करके एक हैं, तो उन्होंने पेड़ों से लिपटकर उनकी रक्षा करने का अभियान चलाया था, क्योंकि लोग अंधाधुंध बस पेड़ काटे जा रहे थे, ठीक है। तो पेड़ों की रक्षा करते करते उनकी और उनकी डेढ़ सौ यानी सॉरी ढाई सौ, साढ़े तीन सौ लोगों की जान चली गई थी। रक्षा करते करते साढ़े तीन सौ लोगों को निपटा दिया गया, बताओ क्या बात है। और यहाँ के लोगों को विश्नोई कहा गया है ना, क्योंकि अमृता विश्नोई क्योंकि वहां पे रक्षा कर रही थी पेड़ों की। क्लियर है? पेपर में हर चीज पूछी गई है, कोई भी चीज अलग नहीं है, ध्यान रखना।
चैप्टर नंबर फाइव, देखो यहाँ पे तो सीरियल वाइज है, कुछ स्किप है चैप्टर बीच में क्योंकि वहां से कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें नहीं थी तो मैंने उसको स्किप किया हुआ है। लेसन पाँच, अनीता की मधुमक्खियां। मधुमक्खी से क्वेश्चन हमेशा पूछा गया है। अनीता कुशवाहा कौन है भाई? बिहार के मुजफ्फरपुर जिले के बोचारा गांव की एक गरीब परिवार में रहती हैं रहती हैं और पढ़ाई के साथ साथ मधुमक्खी पालन का कार्य शुरू किया। क्यों नाम इनका फेमस है? क्योंकि इन्होंने अमित अनीता कुशवाहा को यूनिसेफ के द्वारा, यूनिसेफ गर्ल के द्वारा संबोधित किया गया था, क्योंकि इनके पास पढ़ाई के लिए पैसे नहीं थे और इन्होंने मधुमक्खी का जो पालन है उन्होंने स्टार्ट कर दिया था। उनकी पढ़ाई भी कंटिन्यू रही और बाकी चीज़ें भी करी। अब एक इंपॉर्टेंट चीज़ है, जो कक्षा चार की बुक आप पढ़ रहे हैं, जिस वीडियो में मैं आपको पढ़ा रहा हूँ कक्षा चार की ncert की बुक evs की, इसमें इनकी कहानी पब्लिश हुई है, इनकी कहानी जो है इसमें सम्मिलित की गई है, ठीक है। आरटीई एक्ट 2009 की बात करते हैं, सबको पता है आरटीई एक्ट में क्या है, कक्षा सॉरी छः साल से, कक्षा की बात नहीं करेंगे, छः साल से चौदह साल के सभी बच्चों को, मेल फीमेल चाहे जैसे बच्चे हों, सभी को मुफ्त एवं अनिवार्य शिक्षा का अधिकार देता है, सबको पता है। आगे बढ़ते हैं। अब मधुमक्खी की बात आई है तो मधुमक्खी का पालन कब होता है, क्वेश्चन पूछा जाता है। अक्टूबर से दिसंबर का जो समय होता है, यानी कि ठंडी की स्टार्टिंग और मिड ठंडी तक, है ना, मधुमक्खियों के अंडे देने का समय होता है, यानी कि इस टाइम पर मधुमक्खियां अंडे देती हैं, तो इसीलिए मधुमक्खी पालन का सबसे अच्छा समय भी यही होता है। क्लियर है चीज़। और हर छत्ते में एक मधुमक्खी, एक रानी मधुमक्खी होती है, क्वीन मधुमक्खी होती है जो अंडे देती है, बाकी कोई भी अंडे वहां पे नहीं देता है। छत्ते में कुछ नर मधुमक्खी भी होते हैं, सिंपल सी बात है। और छत्ते में बहुत सारे काम करने वाली मधुमक्खियां होती हैं, सबका बाकी का काम है, रानी मधुमक्खी काम नहीं करती है, वो कंट्रोल करती लोगों को है, बाकी मधुमक्खियों को। एक दिन भर मधुम फूलों के साथ ढूंढती हैं और शहद इकट्ठा करती हैं, सिंपल बात है। अगर किसी मधुमक्खी को, किसी एक मधुमक्खी को रस मिल जाता है तो वह एक तरह का नृत्य करती है, CTET में पूछा गया है, एक तरह का नृत्य करती है जिससे दूसरी मधुमक्खियों को पता चल जाता है कि रस कहाँ पर है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, अगला चैप्टर, सॉरी अभी भी कुछ और है। मधुमक्खियों की तरह चींटियां भी मिलजुल कर ही रहती, क्योंकि सबका एक ग्रुप में रहती हैं। सभी चींटियों का काम बटा होता है। रानी चींटी अंडे देती है, सिपाही चींटी जो होती है बिल का ध्यान रखती है कि सुरक्षा भंग ना हो जाए कहीं से भी, है ना, सिपाही का काम यही है। काम करने वाली जो चींटियां होती हैं भोजन ढूंढकर बिल तक लेके आती हैं, है ना। दीमक और ततैये भी, ततैया एक वो भी होती है, बी टाइप की होती है, इसी समूह में, इसी प्रकार समूह में रहते हैं। चींटियां एक प्रकार की गंध छोड़ती हैं जिससे वे अपने समूह को पहचानते हैं। तो ये छोटी छोटी चीज़ें हैं, ये ncert में छोटे बच्चों के लिए हैं, तो भाई सीधी सी बात है पेपर में भी आएगा, है ना। चलो कक्षा लेसन सिक्स की बात करते हैं, ओमना का सफ़र।
बटाटा बड़ा एक डिश है जो एक आलू के पकौड़े जैसे लगती है, जैसे कि गोभी का उसका पकौड़ा होता है, क्या नाम है, ब्रेड का पकौड़ा, ऐसा ही आलू का पकौड़ा जैसा कुछ होता है, पता नहीं मुझे, मैंने तो खाया नहीं। बटाटा बड़ा और पूरी साग, पूरी साग कहाँ के व्यंजन है? महाराष्ट्र के, CTET में पूछा जाता है। गांधी धाम, अहमदाबाद, वलसाड कहाँ पे है? गुजरात में, ये भी CTET में पूछा गया है। ये तीनों स्थान गांधीधाम, अहमदाबाद, वलसाड गुजरात में है। कोझिकोड कहाँ पे है? केरल में है, क्योंकि देखो ओमना का जो सफ़र है ना, इसमें वो आ, शायद आ, क्या नाम है, गुजरात से केरल तक जाती है, तो पूरा सफ़र कौन कौन चीज़ें आई हैं उसके बारे में डिस्कस किया गया है। जब आप पढ़ा रहे हो तो आपको मैप डिस्कस करना जरूरी है। अगर कोई स्थान आ गया, मैंने कहा गुजरात, मैंने कहा केरल, तो आपको मैप में वो चीज़ दिखानी चाहिए। एक शिक्षक को वहाँ वह स्थानों को मानचित्र पर प्रदर्शित करे, क्योंकि तभी तो समझ में आएगा यार कि कहाँ से क्या हो रहा है, ऊपर नीचे पूरब पश्चिम, है ना, क्लियर बात है। रेलवे स्टेशन पर अगर आप जाते हैं तो ऑनलाइन बुकिंग के तरीकों के बारे में भी आप चर्चा करेंगे, क्योंकि उनके जो अनुभव होते हैं वो और ज़्यादा बढ़ते हैं। क्लियर। लेसन सात की बात करेंगे, खिड़की से। ये भी कुछ आ, इसमें भी आने जाने की ही बात हुई है। मंडगांव कहाँ पे है? मंडगांव एक आ, शायद जिला होगा, तो वो गोवा में है, ठीक है, या स्थान है तो भी गोवा में ही है मंडगांव। गोवा से केरल तक की जो रेल का रास्ता है उसमें बानबे सुरंगें हैं और 200 पुल हैं, क्योंकि जो ये जो हमारा बात करें पश्चिमी घाट है, ये बहुत से पहाड़ी पहाड़ी इलाका है पूरा, है ना, छोटे छोटे पहाड़ हैं, तो बहुत से सुरंगें हैं, काट काट के सुरंगें बनाई गई हैं, पुल बहुत से हैं, क्योंकि नदियां भी छोटी छोटी बहुत सी हैं, ठीक है। मलयालम एक भाषा है, कहाँ की? केरल की है। मलयालम केरल की भाषा है। कोंकणी, कोंकण तट आपको पता है ना, यहाँ से महाराष्ट्र से लेके गोवा तक जाता जो जो आपका तट है उसको कोंकण तट बोला जाता है, और वहाँ की जो भाषा है कोंकणी है। तो ये कहाँ कहाँ बोली जाती है? गोवा में, महाराष्ट्र के दक्षिण में और कर्नाटक के उत्तरी भाग में बोली जाती है। मराठी की बात करें तो बस सबको पता है महाराष्ट्र की है। कन्नड़ कहाँ की है? कर्नाटक की है। तो छोटी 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 चीज़ें हैं, पूछ सकता है, यहाँ नहीं तो आगे कभी पेपर में तो पढ़ लो, इससे अच्छा है, है ना। बच्चों को विभिन्न राज्यों की भाषा क्या है, उनकी पहनावा क्या है, वहाँ का भोजन क्या है, और वहाँ के भूभाग की जानकारी, उबड़ खाबड़ है, पहाड़ हैं, समतल मैदान है, इन सब चीज़ों की जानकारी इकट्ठा करने के लिए कहना चाहिए, है ना। और चीज़ें, मलयालम में वलियम्मा जो है, वलियम्मा किसको कहते हैं? माँ की बड़ी बहन, यानी हम कह सकते हैं कि मौसी को एक तरीके से। अमुम्मा किसे कहते हैं? माँ की माँ, यानी कि नानी को, नानी को अमुम्मा और बड़ी मौसी को वलियम्मा, ठीक है, सिंपल। लेसन नंबर आठ, नानी के घर तक। हम्म फिर से आ, आ जाते हैं केरल।
केरल में एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए फेरी नाम की लकड़ी का प्रयोग होता है। इसके पहले हम लोगों ने एक नाव की बात कर ली थी, दूसरी नाव एक और है फेरी, इसका भी प्रयोग यहाँ पे कहाँ होता है, केरल में। रेलवे टाइम टेबल को पढ़ने में बच्चों की मदद करनी चाहिए। इससे क्या होता है, गणित और भूगोल के बहुत सारे क्रियाकलाप कराए जा सकते हैं। देखो EVs में क्या है, आप छोटी कक्षाओं में EVs पढ़ा रहे हैं तो भी हिंदी पढ़ा रहे हैं, EVs पढ़ा रहे हैं तो भी मैथ पढ़ा रहे हैं, मैथ पढ़ा रहे हैं तो भी आपकी हिंदी चल रही है और साथ में साइंस भी चल रहा है। सब कुछ एक दूसरे से रिलेट करके चलते हैं, एकीकृत रूप से पढ़ाते हैं हम, है ना। वैसे तो यहाँ पे कक्षा तीन चार पाँच में EVs की बुक अलग कर दी गई है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, मतलब क्रियाकलाप करा सकते हो आप, कोई क्या दिक्कत है उसमें। गुजरात से केरल तक जाने के लिए हमें पश्चिमी घाट की बहुत सी पहाड़ियों को पार करना पड़ता है, मैंने अभी बता दिया आप लोग को। ट्रेन से गांधीधाम से नागरकोइल जाने के लिए हमें अहमदाबाद, वडोदरा, सूरत, वलसाड, भिवंडी रोड, मंडगांव, उदीपी, उदीपी, कोझिकोड, त्रिचूर, एर्नाकुलम, कोट्टायम, त्रिवेंद्रम सेंट्रल स्टेशनों से गुजरना पड़ता है। ये स्टेशन कहाँ है? गांधीधाम से नागरकोइल जाने में। कई बार क्वेश्चन इस पर पूछा गया है कि गांधीधाम से नागरकोइल जाने पे कौन-कौन से स्टेशन पड़ते हैं या फिर कौन-कौन से स्थान आते हैं, ठीक है। बदलते परिवार, थोड़ा सा परिवार के बारे में बात करेंगे। प्रत्येक बच्चे को अपना अनुभव बताने का अवसर दें, क्योंकि परिवार के बारे में बात कर रहे हैं तो आप बच्चे से पूछें कि आपके परिवार में कितने लोग हैं, क्या कुछ करते हैं, ये सब चीज़ें पूछें, है ना। लेकिन आपके उसके पारिवारिक जो, जो आ, मतलब आर्थिक स्थिति है उसका मजाक नहीं उड़ाएंगे। ऐसा नहीं कि आर्थिक स्थिति के बारे में पूछ लिया कैसी है और बच्चा कुछ बोल दिया आप खफा हो गए उससे, ऐसा नहीं करना है यार, है ना। प्यार बना के रखना है बच्चे से। बच्चों को उनके जन्म प्रमाण पत्र और स्वास्थ्य कार्ड पढ़ने के लिए आपको प्रेरित करना है। स्वास्थ्य कार्ड पढ़ने का क्या मतलब होगा, क्योंकि वहां पर बच्चे भाई अनुभव बताना है ना, अनुभव शेयर करेगा बच्चा अपने की, वहां से जन्म प्रमाण पत्र से, स्वास्थ्य कार्ड से काफ़ी कुछ जानकारी आपको मिल सकती है और वो बच्चे भी अपने जान सकते हैं क्या कुछ, समझ रहे हो ना यार, सिंपल बात है। मतलब जितना ज़्यादा कंटेंट होगा उतना ही ज़्यादा बच्चे पढ़ेंगे, उतना ही सीखेंगे। बदलाव जिंदगी का हिस्सा है, इन बदलावों का बच्चों पर गहरा असर हो सकता है, इसलिए यह आवश्यक है कि इस चर्चा को संवेदनशीलता से करें, है ना। जिंदगी में हर बच्चे के हो सकता है लाइफ में अलग-अलग मोड़ आ जाते हैं, कभी किसी के साथ कुछ दुर्घटना हो गई, कभी कुछ हो गया, तो इन सब चीज़ों के में बड़ी ही संवेदनशीलता से आपको चर्चा करने की आवश्यकता होती है, ठीक है। और बच्चों को इससे अपनापन थोड़ा सा लगाव हो जाता है। बच्चों की पढ़ाई के बीच में छोड़ने पर बाल विवाह कानून जो बाल विवाह कानून को जो यह बताता है कि लड़की की शादी की आयु कम से कम 18 वर्ष, लड़की के लिए 18 वर्ष शादी की उम्र है और लड़के के लिए 21 वर्ष है। यदि आवश्यक हो तो इस पर चर्चा करानी आवश्यक है। तो ये चीज़ हमें डिस्कस करनी पड़ेगी कि यार छोटे बच्चे हैं, शादी जल्दी कर दी जाती थी, पढ़ नहीं पाते थे, तो क्यों क्यों ज़रूरी है सब चीज़ें, चर्चा करो आप।
चैप्टर नंबर दस है, लेसन नंबर दस, हुतुतु हुतुतु कोई भी खेल है, ठीक है, खेलों की बात यहाँ पे होने वाली है। खेल के माध्यम से बच्चों को यह बताएं कि खेल की तरह ही जीवन में भी नियम, हम नियम बनाते हैं। देखो हर खेल में नियम होता है, तो हमारी लाइफ में भी कुछ रूल्स होने चाहिए, क्योंकि रूल्स के अकॉर्डिंग चलेंगे तो हम काफ़ी कुछ चीज़ों को व्यवस्थित रख पाएंगे, है ना, ताकि हम सही ढंग से काम कर पाएँ, है ना। समझ रहे हो आप लोग। आ, हम हमारे आपस में मतभेद और झगड़े भी होते हैं, हम इन्हें सुलझाते भी हैं, है ना, क्योंकि भाई खेल में भी झगड़ा होता है और नियम के अकॉर्डिंग चलेंगे तो कोई झगड़ा नहीं होगा। तो ऐसा ही लाइफ में भी चीज़ें होती हैं। तो ये सब छोटे छोटे बच्चों से डिस्कस करोगे, स्टार्टिंग से ही छोटे पर से डिस्कस करोगे तो एक अच्छे मानव का निर्माण होगा, है ना। कई बार बच्चों को खेलों के लिए लिंग, जाति, वर्ग के आधार पर भेदभाव दिखाई देते हैं, भेदभाव आधार पर भेदभाव दिखाई देते हैं, इन पर चर्चा करवानी आवश्यकता है। जब खेलते होते हैं बच्चे कहते हैं अरे तुम इस कास्ट करो, अरे हटो नहीं खिलाएंगे, ऐसे से बच्चे बोलने लगते हैं। अगर बच्चे ऐसा बोलते हैं आपके तो आपको इन पर डिस्कस करना बहुत ही आवश्यक है, वो भी बहुत ही संवेदनशीलता से। ऐसा नहीं हो कि लड़ाई झगड़ा करके बैठ जाएं, ऐसा नहीं है। अब बात करते हैं कर्णम मल्लेश्वरी की। इसमें कई बार क्वेश्चन पूछा गया है। एक वेट लिफ्टर हैं, कहाँ की हैं ये? आंध्र प्रदेश की रहने वाली हैं। जब ये बारह बारह साल की थी तब से इन्होंने वजन उठाने का अभ्यास करना स्टार्ट कर दिया था, ठीक है, बारह साल की उम्र से। अब एक बार में 130 किलो वजन ये उठा लेती हैं। पूछा गया है कि कितना उठाया, ऐसा कुछ करके क्वेश्चन आया हुआ है। भारत के बाहर बाहर उनतीस मेडल इन्होंने जीत रखे हैं। सबसे पहले ओलंपिक खेलों में सिडनी जो दो हज़ार सन 2000 में हुआ था, वहां पर कांस्य पदक जीतने वाली पहली महिला खिलाड़ी बनी थी। कौन कौन बना था यार, नाम भूल गया क्या? कर्णम मल्लेश्वरी, है ना, कर्णम मल्लेश्वरी बनी थी। और साथ ही साथ इनको पद्मश्री और अर्जुन अवार्ड से भी सम्मानित किया गया है। कई बार लड़कियों को खेलने के मौके लड़कों के बराबर नहीं मिलते हैं, इस पर चर्चा कराएं। देखो क्या होता है, हमारा समाज ऐसा हो गया है कि लड़कियों को रोकते हैं हर जगह से कि तुमको ये नहीं करना, अरे खेलने मत जाओ, अरे वो बहुत चीज़ें फलान ढिमका पता नहीं क्या क्या। तो हमको क्या करना है, वहाँ पे जेंडर रूढ़िवादिता को कम करने के लिए हमें चर्चा करनी चाहिए, समझना चाहिए कि यार लड़कियों को क्यों रोका जा रहा है और लड़कों को क्यों बढ़ावा दिया जा रहा है। तो इससे क्या होगा कि रूढ़िवादिता जो है फैली हुई उसको थोड़ा सा कम किया जा सकता है और हमारा ये दायित्व भी बनता है। क्लियर है? चैप्टर नंबर इलेवन देखते हैं क्या है, लेसन नंबर इलेवन फुलवारी। तो उत्तराखंड में एक फूलों की घाटी है, तो डायरेक्ट पूछा जाता है कि फूलों की घाटी कहाँ पर है, उत्तराखंड में है। सिंपल। मधुबनी क्या है? मधुबनी एक चित्रकला है। अब देखते हैं मधुबनी एक तो क्या है, बिहार में एक जिला है, बिहार में एक जिला भी है, उसी के नाम पे वहां का जो डिजाइन है, सॉरी जो जिला है उसका नाम वहां पे जो डिजाइन बनाई जाती थी मधुबनी, उसी के नाम पे पड़ गया है। जो भी कह लो आप, जिले के नाम पे कह लो कि मधुबनी पड़ा या मधुबनी के नाम पे जिले का नाम पड़ा, नहीं मैटर करता है, ठीक। त्योहारों और खुशी के मौकों पर वहां पर घर की दीवारों पर आंगन में इस तरह के चित्र बनाए जाते हैं। किस तरह के चित्र बनाए जाते हैं देखो, किससे बनाए जाते हैं, पहले तो हम इसकी बात करते हैं। पिसे हुए चावल के घोल में रंग बनाए जाते हैं। यह रंग खास तरह के होते हैं। क्या खासियत होती है इनको बनाने के लिए? नील, हल्दी, फूल, पेड़, पेड़ पौधों के रंग, रंग इनका इस्तेमाल किया जाता है। गोबर का जो वहाँ से उसको निचोड़ के निकलता है वो भी रंग की तरह यूज किया जाता है। चावल के घोल का क्या मतलब है? चावल का घोल जो होता है चित्रों को उभारने के लिए, चित्रों को ऊपर उठा हल्का बनाने के लिए चावल के घोल का यूज किया जाता है। यहाँ पे मैंने लिखा नहीं है बट ऐसा होता है। प्राकृतिक रंगों का प्रयोग होता है कुल मिला के। चित्रों में इंसान, चित्र बनाते हैं वहाँ पे कौन कौन चीज़ें होती हैं? इंसान होते हैं, जानवर होते हैं, पेड़, फूल, पक्षी, मछलियाँ और बाकी कई जीव जंतु बनाए जाते हैं। सभी सजीव चीज़ों का यूज़ किया जाता है मोस्टली। फूलों की बात करें तो फुलवारी, तो कुछ और चीज़ देख लें। गुलाब जल ग्लिसरीन में बराबर मात्रा में कुछ बूंदें नींबू की डालकर, है ना, कुछ मात्रा, कुछ बूंदें नींबू की डालकर एक मिश्रण तैयार किया जाता है जिसका इस्तेमाल सर्दियों में त्वचा को फटने से बचाने के लिए किया जाता है। तो ये चीज़ें गर्ल्स ज़्यादातर यूज़ करती हैं तो पता होगा लोगों को। उत्तर प्रदेश का जो कन्नौज जिला है वो इत्र के लिए महसूस है। अगर आप यूपी के हो तो आपको बहुत ही आसानी से ये चीज़ पता होगी। यहाँ पर इत्र जो है, यहाँ पर इत्र, गुलाब जल और केवड़ा तैयार किया जाता है। तो बच्चों वाली चीज़ें हैं यार, क्या पढ़ा रहा हूँ मैं। देखो, बच्चों को नज़दीक से फूलों को देखने के लिए प्रेरित करें। फूलों को अलग अलग गुणों गुणों जैसे कि रंग, पत्तियां, गुच्छेदार या खुले इत्यादि के आधार पर समूहीकरण करने में मदद करें। ये चीज़ इंपॉर्टेंट यहाँ पे हो जाती है। क्यों इंपॉर्टेंट हो जाती है? देखो, क्योंकि बच्चे बढ़ रहे हैं और उनको आप फ्लावर दिखाओगे तो आप कहोगे फूल है तो उनके लिए सभी फूल हैं, लेकिन बच्चा अलग अलग फूल को कब डिवाइड करना स्टार्ट करेगा, तो यहाँ पर आप समूहीकरण आप उसको समझाओगे एक तरह से समूहीकरण और साथ ही साथ उसका वर्गीकरण करना भी। क्लियर आ रहा है, समझ में आ रहा है चीज़? ठीक है। लेसन नंबर 16, 11 से डायरेक्टली 16 पे आ गया क्योंकि बीच के चैप्टर में ज़्यादा कुछ चीज़ें नहीं थी काम की। चूचू करती आई चिड़िया बहुत इंपॉर्टेंट है यार, क्योंकि चिड़िया के बारे में बहुत कुछ पूछा गया है। गिजू भाई बधेका एक जो लेखक हैं, महान शिक्षा शास्त्री हैं ये, और जिन्होंने बाल मंदिर नामक विद्यालय की स्थापना करी थी। ये भी गुजरात के हैं और बच्चों के लिए बहुत सी कहानियां और कविताओं की रचना करी है, गुजरात के निवासी हैं। कौन? गिजू भाई बधेका। ठीक है, अब हम बात करते हैं चिड़ियों की। कलचिड़ी एक जो चिड़िया है जिसको हम बोलते हैं इंडियन रॉबिन, तो पत्थरों के बीच में खाली जगह पर वो अंडे देती है। पत्थरों के बीच खाली जगह पर आरामदायक घोंसला बनाने के लिए यह जड़ें, रुई, बाल, रुई, ठीक है, इन सब का प्रयोग करती है। तो यहाँ पे आपको मैं इमेज यहाँ पे इंक्लूड कर दूंगा, ठीक है, समझ में आ जाएगा कौन सी कलचिड़ी है। कौवे की बात करते हैं, पेड़ पर सबसे पेड़ की ऊंची डाल पर घोंसला बनाता है। इस पर थोड़ा सा डाउट है क्योंकि कई बार पूछा गया कि सबसे ऊंची चोटी पर, सबसे ऊंची चोट, सॉरी चोटी बता रहा हूँ, सबसे ऊंची डाल पर या ऊंची डाल पर, तो थोड़ा कंफ्यूजन हो जाती है यहाँ पे लोगों को है। तो ऊंची डाल पर बनाता है।
घोंसला बनाने में लोहे के तार, लकड़ी की शाखाएं आदि का प्रयोग करता है। क्या क्या? लोहे के तार और लकड़ी की शाखाएं, इससे कौवा अपना चिड़ घोंसला बनाता है, ठीक है। तो ऐसी चीजें पूछी जाती हैं कि कौन कैसा घोंसला बनाता है। मैच वाले कॉलम यहाँ पे दिया है, यहाँ पे दिया है, मैच करो, है ना, करना पड़ता है। कोयल की बात करें, बहुत इंपॉर्टेंट है यार। कोयल बहुत ही मीठा गाती है कि उसकी आवाज़ थोड़ी सी स्वीट स्वीट लगती है, तो ठीक है, मीठा गाती है, पता नहीं गाती है क्या बोलती है, समझ नहीं आता मुझे। तो कोयल अभी कभी भी अपना घोंसला नहीं बनाती, ध्यान रखना, कोयल कभी भी अपना घोंसला नहीं बनाती, क्योंकि कोयल और कौवा लगभग लगभग एक जैसा दिखता है, केवल दिखने में। और कोयल क्या करती है, अपने जो अंडे होते हैं कौवे के घोंसले में रख देती है, और कौवे को लगता है कि वो अंडे मेरे हैं, तो वो अपने अंडे समझ के उनको पालता है। और कभी-कभी कोयल क्या करती है, और कौवे के अंडों को गिरा के दे, दे दे, गिरा देती है नीचे, और अपने अंडे वहां पर रख देती है। बड़ी चालाक है यार, मीठा बोलती है लेकिन है बड़ी खतरनाक, है ना। तो कोयल के साथ उस अपने अंडों के साथ कोयल के अंडों को भी सेता है। सेना का मतलब हिचिंग, सॉरी क्या बोलते हैं, मुझे इंग्लिश में कुछ खास नहीं पता, ठीक है। आ, फाख्ता की बात करते हैं। फाख्ता चिड़िया है, कैक्टस के कांटों के बीच मेहंदी की मेड़ में अपना घोंसला बनाती है। तो अगर मुझे इमेज मिल जाएगी तो उसी में यहाँ पे इंक्लूड कर दूंगा यहाँ पे, ठीक है। गौरैया, हम लोग के घर में छोटी छोटी इतनी बहुत छोटी छोटी चिड़िया होती हैं, उनको हम गौरैया बोलते हैं। तो शायद बहुत लोगों ने देखी होगी अगर आप गांव के इलाके में थोड़ा सा रहते हैं तो, मैंने तो बहुत देखी है। मनुष्य के घरों के आसपास दिखाई देती हैं, यही खासियत है यार गौरैया की, क्योंकि मनुष्य के घर के आसपास दिखाई देती हैं। वह कहीं पर भी अपना घोंसला बना लेती हैं, जैसे कि अलमारी के ऊपर, आईने के पीछे, कहीं भी थोड़ी सी जगह मिल गई, लेकिन मनुष्य के घर में ही बनाती है, दीवाल, रोशनदान, ऐसा करके। कबूतर, कबूतर भी आपने देखा होगा कि वो शहरों में ही रहता, शहरों में नहीं मतलब घरों में ही रहता है। पुराने खंडहर हैं, कोई भी पुराना मकान है, वहाँ पे जाके अपना घोंसला बना लेता है। गौरैया और कबूतर लगभग लगभग सेम प्रॉपर्टीज हैं उसकी, लेकिन आकार में काफ़ी चेंजेस हैं। बात करेंगे हम बसंत गौरी पक्षी की, जो गर्मी गर्मियों में टुक टुक करते हैं, तो मतलब आवाज़ करके कुछ उनकी ऐसी है, तो पेड़ के तने में गहरा छेद बनाकर उसमें अंडे रखते हैं। कौन? बसंत गौरी पेड़ में एक गहरा गड्ढा बनाकर उसमें अंडे देती है, ठीक है। कठफोड़वा की अगर बात करें, वो भी कठ मतलब लकड़ी होता है, फोड़वा मतलब जो फोड़े, यानी लकड़ी को जो काट के फोड़े, है ना, ऐसा कुछ, तो ऐसा पक्षी, उसका नाम ही रख दिया कठफोड़वा, भी पेड़ के तने में छेद करके ही अपना घोंसला बनाता है। तो जैसा नाम है वैसा वो काम कर रहा है, सिंपल बात है। दर्जिन, नाम जैसा काम वैसा काम। यहाँ पे दर्जिन मतलब दर्जी मतलब सिलती है, तो वो क्या करती है, ऐसी एक चिड़िया है जो पत्तों को सिल देती है, है ना, चोंच से या धागे से कैसा भी बनाती होगी, और उन्हीं को अपना घोंसला बना के उन पत्तियों की जो थैली बन जाती है उसमें अपने अंडे देती है। इमेज आपको यहाँ पे दिख जाएगी।
वीवर पक्षी, वीवर मतलब जुलाहा, है ना, तो जुलाहा पक्षी होती है। जुलाहा का मतलब होता है जो बुनाई करता है, उसी को तो हम जुलाहा बोलते हैं। तो एक ऐसी चिड़िया है जो बुनाई कर लेती है। लालटेन के आकार में, जैसे कि यहाँ पे एक डाल है, आप यहाँ पे इमेज देख पाएंगे, लालटेन के आकार में लटकता हुआ घोंसला बनाता है वीवर पक्षी। अब यहाँ पे ये इंपॉर्टेंट है, क्या इंपॉर्टेंट है? सभी नर वीवर अपने अपने घोंसले बनाते हैं। जितने भी नर हैं यानी कि जो मेल हैं वो घोंसले बनाते हैं, और मादा वीवर जो आती है, जो वीवर, मादा वीवर जो फीमेल वीवर है, सभी घोंसलों को देखेगी, सभी घोंसलों को देखेगी और उनमें से जो सबसे अच्छा घोंसला होगा उन्हीं में अंडे देगी, है ना। यानी कि मेल बनाता जाएगा, पाँच छः बनाए, दिखेगा जो सबसे अच्छा, जो सबसे ब्यूटीफुल लगेगा, वो सबसे अंडे, सबसे उसी में अंडे देगी। सिंपल बात है। बड़ी चालाक है यार, ब्यूटी चाहिए उसको, है ना। चील की बात करते हैं, एक थोड़ा सा बड़ा पक्षी है, कौवे से थोड़ा सा आकार में बड़ा लेकिन गिद्ध से छोटा होता है। सबसे ऊंचे पेड़ पर अपना घोंसला बनाता है। देखो यहाँ पे डिफरेंस समझ में आएगा। कौवे की बात कर रहे थे, जिस पेड़ पे बनाएगा उसकी सबसे ऊंची चोट, उस, उस सबसे ऊंची डाल पे बनाएगा। लेकिन जब चील की बात करते हैं तो जितने भी वहां पर पेड़ हैं उन सबसे बड़े पेड़ पे बनाएगा वो, ठीक है। ये, ये अंतर है बस। जिसका आकार चार से पांच फीट चौड़ा होता है, यानी कि काफी बड़ा वो घोंसला बनाता है, ठीक है। चील अपने घोंसले का इस्तेमाल सालों तक करता रहता है, क्योंकि इतना बड़ा घोंसला बनाने में टाइम लगा होगा, तो वो यही सोचता होगा कि यार अब बनाया है इतनी मेहनत से तो यूज़ कर लेते हैं कुछ साल तक। गिद्ध की बात करते हैं। गिद्ध अपना घोंसला सुनसान स्थानों यानी स्थानों में, पेड़ों पर, चट्टानों की दरारों में और चील के छोड़े हुए घोंसले घोंसले में बनाता है। चील ने अपना घोंसला छोड़ दिया, उसमें बना लिया, या तो बहुत ही सुनसान एरिया में बनाता है गिद्ध, ठीक है। अब तो गिद्ध लगभग लगभग विलुप्त हो चुके हैं, बहुत ही कम दिखते हैं। मोरनी की बात करते हैं। देखो यार समझ में आ रहा नहीं आ रहा, अगर समझ में आ रहा है यार तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, क्योंकि यार इतना मेहनत से मैंने बनाया है और मुझे लगता है कि ये, ये मेरी जिम्मेदारी भी है कि मैं, मुझे अगर आती हैं चीज़ें या मैंने चीज़ें कलेक्ट कर रखी हैं, मेरे पास सब इंतज़ाम है, शायद बहुत लोगों के पास नहीं होगा, है ना, तो आप लोग तो पहचान सको, मेरी जिम्मेदारी है, ठीक। तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, लाइक मार देना, शेयर कर देना, आगे बढ़ो, पढ़ते हैं। मोरनी की बात करें, बड़ा पक्षी है, उड़ नहीं पाता है, तो क्या करे, जब उड़ नहीं पाता है, ऊंचे जा नहीं पाता है, तो नीची डालियों पर अपना घोंसला बना लेता है। सांप को खाता है, यार जो मोरनी होती है वो सांप का शिकार करती है मोस्टली। जहाँ कहा, ये कहा जाता है कि जहाँ पर मोरनी है, जहाँ पर मोर है, वहाँ पर सांप कभी भी नहीं होते हैं, है ना। मादा शुतुरमुर्ग की बात करें, शुतुरमुर्ग एक जो जिसका अंडा बहुत ही सबसे बड़ा होता है, ठीक है। जमीन को खोद कर, जमीन को थोड़ा खोद कर उसमें अपना घोंसला बनाती है और उसी में अंडे अपने देती है। तो सभी पक्षियों की लगभग लगभग हम लोगों ने बात कर ली। अभी भी बचा है एक बार, सकरखोरा। सकरखोरा तो यह छोटे पेड़ पर यानी कि झाड़ी पर डाली में लटकता हुआ घोंसला बनाते हैं। यह अपना घोंसला बाल, बारीक घास, यानी कि बाल जो होते हैं, है ना, बाल, बारीक घास, पतली टहनियाँ, सूखे पत्ते, पेड़ की छाल के टुकड़े, कपड़ों के चिथड़े, मकड़ी के जाले, इन सब चीज़ों का प्रयोग करता है। यानी कि बिल्कुल कुछ भी मिल जाए बस बना लेता है। शकरखोरा की बात है ये। अब हम बात करते हैं पक्षियों की। एक सभी पक्षियों की एक साथ बात हो रही है क्या, कि जितने भी सभी पक्षी जो होते हैं वो केवल अंडे देने के लिए घोंसला बनाते हैं। जब अंडों से पक्षी निकल जाते हैं तो वे घोंसला छोड़कर उड़ जाते हैं। यानी कि जब उन्हें अंडा देना होता है तभी वो घोंसला बनाते हैं, वरना उनके घोंसले की आवश्यकता ज़्यादातर नहीं होती है। ठीक, अब हम बात करेंगे जानवरों के दांतों की, ये भी इंपॉर्टेंट है। गाय के जो दांत होते हैं, आगे से, गाय के आगे के जो दांत होते हैं, जो फ्रंट के दांत होते हैं वो थोड़े छोटे होते हैं, और जो पीछे के दांत होते हैं, यहाँ पे क्या लिख दिया मैंने, ठीक है, पीछे के जो दांत होते हैं वो काफ़ी बड़े और चबाने के लिए चौड़े चपटे होते हैं, यानी कि दाढ़ जो होती हैं वो काफ़ी अंदर तक होती हैं। क्लियर है ये चीज़? ठीक है। बिल्ली की बात करें, बिल्ली क्या है, मांसाहारी है और शाकाहारी भी, तो क्या है, मांस को चीरने काटने फाड़ने के लिए उसके दांत जो होते हैं नुकीले होते हैं। भाई जिसको जो चीज़ खानी है उसी के अकॉर्डिंग बनाया जाता है उसके दांत। सांप की बात करें तो सांप के दांत होते तो नुकीले हैं, तो वो केवल देखा होगा आपने, देखा होगा कि जो सांप होता है वो कभी भी उसको दांत जो होता है अपने, उसका प्रयोग केवल शिकार को पकड़ने के लिए करता है, कभी भी उन, उनसे चबाता नहीं है, क्योंकि वो शिकार को डायरेक्टली निगल जाता है। आपने मेढक को खाते हुए बहुत देखा होगा अगर आप गांव के एरिया में रहते हैं तो, वो कभी भी चबाता नहीं है, पूरा निगल जाता है। अजगर आपने देखा होगा पूरे पूरे जानवर खा जाता है, इसे चबाता नहीं कभी, क्योंकि वो पूरा निगल जाता है। और दो चीज़, सांप के दो खोखले दांत होते हैं, सांप के दो खोखले दांत होते हैं जिनसे वो जहर को बाहर निकालते हैं। ध्यान रखना इंपॉर्टेंट है, पेपर में पूछा गया है CTET में ही। गिलहरी की बात करते हैं, गिलहरी के दांत हमेशा ही बढ़ते रहते हैं। कहा जाता है कि चूहे के दांत भी होते हैं वो भी बढ़ते रहते हैं, इसीलिए वो दांतों को काटने कुतरने के कारण इसके दांत घिसते रहते हैं। जो सॉरी, आप गिलहरी को देखो, आप चूहे के देख लो, कुछ ना कुछ कुतरते रहते हैं। क्यों? क्योंकि उनको दांत अपने मेंटेन रखने हैं, तो क्या है, काट रहो, जो भी मिल रहा है काटो बस, है ना, क्योंकि दांत बढ़ रहे हैं तो काटो, मेंटेन करना पड़ेगा, वरना खुद ही अपने दांतों से अपने ही मुंह फाड़ लेंगे वो लोग, है ना। <laughs> सिंपल। तो लेसन नंबर 19 की बात करेंगे। देखो यार, पेशेंस रखोगे समझ में आएगा यार, है ना, तो आराम आराम पढ़ो। लेसन 19 क्या है, जड़ों का जाल। जड़ों के बारे में बात करेंगे यहाँ पे। ऑस्ट्रेलिया में एक पेड़ है, कौन सा, रेगिस्तानी ओक नाम का एक पेड़ पाया जाता है, जिसकी ऊंचाई एक मंजिल के बराबर होती है, यानी कि कम से कम दस ग्यारह फुट की होता है ऊंचाई उसकी, जबकि इसकी जो जड़ें हैं इस पेड़ की ऊंचाई का तीस गुना गहरी होती हैं। यानी कि अगर एक मंजिल का आपका पेड़ है तो इसकी जड़ें कितनी होंगी, तीस मंजिल गहरी। सोच रहे हो, तीस गुना।
अब इतनी गहरी होने का फायदा इसको क्या मिलता है, रेगिस्तान में रहता है फिर भी इतनी धरातल तक पहुंच जाता है, यानी कि जो धरातलीय जल होता है, जो जो हमारा जल होता है धरातल के जो नीचे जल है वहां तक इसकी जड़ें पहुंच जाती हैं और वहां से ये पानी खींचता है ऊपर, और पानी खींच के अपने तने में जमा करता रहता है। और वहाँ के जो स्थानीय लोग हैं रहने वाले, इस पेड़ के तने में पाइप डालते हैं और वहाँ से पानी निकाल लेते हैं। देखो ना पूरा समझो यार रेगिस्तानी ओक के बारे में क्या कुछ इसकी कहानी है। पौधे जड़ों द्वारा पानी कैसे लेते हैं, देखो छोटे बच्चे हैं तो उनको समझ में नहीं आता है कि यार पेड़ को पानी कहाँ से मिल रहा है, तो इन चीज़ों को समझाना थोड़ा सा कठिन है बट फिर भी आवश्यक यानी कि ज़रूरी है। और उन्हें इस बारे में सोचने के अवसर दिए जाएं, यानी कि बच्चे को मौका दो कि बच्चा खुद सोचे कि यार पानी इसको मिल कहाँ रहा है, कहाँ से मिल रहा है यार, है ना? ये चीज़ सोचने का आप मौका देंगे। सभी बच्चों का चिंतन अलग अलग स्तर का होता है। देखो यार ऐसा नहीं है कि हर बच्चा बिल्कुल आइंस्टीन ही बनेगा या हर हर बच्चा कोई जाके कुछ भी मतलब कोई एक महान इंसान ही बनेगा, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है। सभी को कुछ का जो स्तर होता है सोचने का थोड़ा सा कम भी होता है, तो उसको उस स्तर से देखा जाए, मतलब उस स्तर से नहीं, कहने का मतलब मेरा ये है कि आ, सभी की बात सुनी जाए, सभी का चिंतन जो है, सभी के विचार हैं, आपको ग्रहण करने चाहिए, है ना। ठीक है, अगर आप बात सुनेंगे तो वो भी अपना विचार अच्छा करेंगे, यानी कि और ज़्यादा सोचने की कोशिश करेंगे, सिंपल। ठीक है, अब हम बात करते हैं मिलकर खाएं, बीस नंबर चैप्टर है, कुछ चैप्टर बचे हैं बस, सिंपल है, डरो नहीं, भागो नहीं, देखो पूरा वीडियो। माघ बिहू, देखो जो असम है ये एक एक त्योहार है बिहू, असम का तीन प्रकार, तीन बिहू मनाए जाते हैं एक साल में। तो यहाँ पे हम माघ बिहू की बात कर रहे हैं, कब मनाया जाता है? चौदह और पंद्रह जनवरी को। असमिया जो असम का जो कैलेंडर है वहाँ के दसवें महीने की, दसवां महीना माघ की प्रथमा और तृतीया तिथि को मनाया जाता है। यानी कि जो दसवां महीना है माघ का महीना, उसमें जो प्रथमा और द्वितीया जो तिथि है उसमें माघ बिहू मनाया जाता है। क्लियर है? ये तो थोड़ा सा यार कभी कभी सेंटेंस पढ़ने में वो हो जाता है ना, कोई दिक्कत नहीं है। पहला जो दिन होता है उसको हम बोलते हैं उरुका। देखो CTET में दिया, सॉरी एनसीईआरटी में दिया है तो आप पढ़ लोगे, आपके काम ही आएगा, क्योंकि यार क्या पूछ लेगा नहीं पता आपको ना यार, है ना। तो पहला जो दिन होता है उसको उरुका कहते हैं। इस दिन अस्थायी शेड बनाए जाते हैं, भेला घर, यहाँ पे आपको इमेज दिख जाएगी, भेला घर, और सामूहिक भोज का आयोजन होता है। त्योहार की बात कर रहे हैं। और बोरा, बोरा क्या है? बोरा जो असम में चावल खाए जाते हैं उस त्योहार के बीच में, उसकी एक किस्म है जो पकने के बाद चिपचिपे हो जाते हैं। अपने लोग की जो यूपी का एरिया है भाई, चिपचिपा हुआ चावल किसी को पसंद नहीं मुझे लगता है, है ना, किसी को नहीं पसंद। लेकिन असम में जो चिपचिपे चावल होते हैं वो खाए जाते हैं, उन्हीं को हम क्या बोलते हैं, बोरा। ठीक, बच्चों को नक्शे में असम ढूंढने के लिए प्रेरित करें। मैंने क्या बताया था, अगर आप किसी स्थान के बारे में बात कर रहे हैं, सॉरी स्थान के बारे में बात कर रहे हैं, तो आप वहाँ का नक्शा उनको दिखाएं, है ना। कोई भी मैप बनेगा आप यहाँ पे तो उत्तर पूर्वी क्षेत्र आता है असम का। अब बात करेंगे मिड डे मील, क्योंकि इस पर एक क्वेश्चन पूछा गया था। क्या क्वेश्चन था कि बच्चों को भोजन कराया जाता है, मिड डे मील कराया जाता है, तो मिड डे मील कराने का उद्देश्य क्या है? तो देखो वहाँ पे कई ऑप्शन दिए हैं कि भोजन बच्चे नहीं करके आते हैं, उनको भोजन कराना, बहुत सी चीज़ें। लेकिन जो वहाँ पे सही आंसर है उनका कहना देखो ये है कि मिड डे मील में बच्चे जब बाहर आते हैं तो बहुत सी चीज़ें आपस में डिस्कस करते हैं कि मेरी कक्षा में क्या पढ़ाया गया, उनको एक मौका मिलता है एक दूसरे से बातचीत करने का। हर कक्षा के बच्चे, छोटी एक कक्षा एक का बच्चा कक्षा पाँच वाले से बात करता है, कक्षा तीन का बच्चा कक्षा दो वाले से बात करता है, ये सब चीज़ें अपने अनुभव शेयर करते हैं। और वहाँ पे बहुत सी चीज़ें जैसे, जैसे कि रूढ़िवादिता, बहुत सी हमारे यहाँ जातिवाद, ये सब चीज़ें फैली हुई हैं, तो जब बच्चे साथ में मिलकर खाएंगे ये चीज़ भी कम होगी। कुल मिला के वहाँ पे अधिगम का एक बहुत ही अच्छा माहौल, बहुत ही अच्छा वातावरण बनता है। यानी कि मिड डे मील क्या है, अधिगम का एक बहुत बड़ा स्रोत है, हम ये कह सकते हैं, एक माहौल है, माहौल देने के लिए चीज़ करी जाती है। इस सेंटेंस को सही माना गया है, तो ध्यान रखें क्या सही है क्या गलत है। अब हम बात करेंगे chapter number, so lesson number 23, Pochampally. Pochampally क्या है? पोचमपल्ली तेलंगाना राज्य का एक कस्बा है। यहाँ का पारंपरिक विधि से हाथ से बुनाई करके साड़ी तैयार करते हैं। तो यहाँ पे क्या है कि एक कस्बा है, वहाँ पे पारंपरिक विधि से हाथ से बुनाई करके साड़ी बनाई जाती है। बाकी जगह पे कंपनी जो है, बड़ी बड़ी कंपनी, बड़ी बड़ी मशीनें हैं, लेकिन यहाँ पे हर चीज़, हर चीज़ हाथों से करी जाती है। सिंपल धागा बनाते हैं, फिर गुल्ली तैयार करते हैं, फिर हथकरघा लगाते हैं, फिर बुनाई होती है, फिर साड़ी बनाई जाती है, रंगाई होती है, सब चीज़ें हाथों से, ठीक। तो बुनाई के, जो बुनाई का नाम है, इस कस्बे के नाम पर पोचमपल्ली पड़ गया। पोचमपल्ली जगह का नाम था, जगह के नाम पे बुनाई का नाम भी पड़ गया, सिंपल। पारंपरिक व्यवसाय मुख्य रूप से घर में ही सीखे जाते हैं। अगर देखो मेरे घर की कोई स्पेशलिटी है, जैसे कि मेरे घर में मान लो अचार बहुत अच्छा बनाया जाता है किसी भी चीज़ का जो शायद मार्केट में नहीं मिलता है, तो वो कौन कौन सीखेगा, मैं कहाँ से सीख पाऊंगा? अपने घर से ही सीख पाऊंगा। यानी कि जो पारंपरिक व्यवसाय होते हैं, पारंपरिक चीज़ें होती हैं, वो एक इंसान अपने परिवार से ही सीख सकते हैं और इनको संरक्षित करके रखने की आवश्यकता है, इनको संरक्षण की आवश्यकता है। अगर मान लो कि मैं वो चीज़ ना सीखूँ तो कहाँ जाएगी, मेरे बाद कोई सीख पाएगा क्या? नहीं। तो इस पर आपको चर्चा करनी है और आपको ये चीज़ ध्यान रखनी है कि ये प्राचीन चीज़ें हैं हमारी हैं और पारंपरिक चीज़ें हैं, इनको हम थोड़ा सुरक्षित रखें, है ना, संवेदनशील बनाना आवश्यक है। पोचमपल्ली की तरह ही अन्य इलाकों में कुछ खास चीज़ें बनाई जाती हैं। हर जगह में अलग-अलग कुछ ना कुछ तो स्पेशल होता ही है, तो हम उन स्पेशल चीज़ों के बारे में थोड़ी सी बात कर लेंगे और लगभग लगभग हम वीडियो के एंड तक पहुंच रहे हैं, तो थोड़ा ध्यान से।
पेपर में पूछा गया है, इंपॉर्टेंट है, अभी बता रहा हूँ भाई, पेपर में आएगा। पारंपरिक कला है क्या है और यहाँ पे उनके विशिष्ट क्षेत्र हैं। शॉल, शॉल बनाने का जो काम होता है कुल्लू, जो हिमालय की घाटी, कुल्लू, कुल्लू घाटी आपने पढ़ा होगा, हिमाचल में पड़ती है, ये इंपॉर्टेंट है वहाँ पे, मतलब यहाँ पर वहाँ का एक लोकल व्यवसाय है, पारंपरिक कला है, बहुत ही प्राचीन टाइम से चलती चली आ रही। सिल्क, असम का जो सिल्क है वो बहुत ही फेमस है क्योंकि वहाँ पे ये भी पारंपरिक तरीके से बनाई जाती है। अगर हम बात करें कश्मीर में, कश्मीर में कई चीज़ें फेमस है। कश्मीरी कढ़ाई, वहाँ की दरियाँ बहुत ही, आप, आप लोगों ने अगर कभी मूवी हॉल गए होंगे तो आपने देखा होगा कि वहाँ पे कभी-कभी ऐड आता था कि दरियों का ये प्रोसेसिंग ऐसे वैसे होती है, बहुत चीज़ें दिखाई जाती हैं, कहीं कभी कभी ऐड आता है उनका पिक्चर हॉल में। पश्मीना शॉल के बारे में आप लोगों ने सुना होगा, तो पश्मीना एक बकरी होती है, उसके जो, जो बहुत गर्म होती है, बहुत गर्म होती है, तो इस पर क्वेश्चन भी आया हुआ है। तो ये सब चीज़ें कहाँ पे फेमस हैं? कश्मीर की हैं, ये पारंपरिक कला वहाँ की है। चिकन की कढ़ाई, चिकन अगर बात करते हैं, चिकन कढ़ाई कहाँ पे? लखनऊ में, यूपी की लखनऊ की बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत ही फेमस है यार चिकन के जो कढ़ाई है। इत्र, यूपी की इत्र जो है वो भी कन्नौज जो यूपी का क्षेत्र है वहाँ पे इत्र बनाई जाती है, काफ़ी लोगों को पता होगा अगर आप यूपी के हैं तो। पारंपरिक कलाएं विशिष्ट क्षेत्र क्या है यहाँ पे? पारंपरिक कला पीतल कारीगरी, जो आपका मुरादाबाद है यूपी का, पीतल की जो कारीगरी, पीतल पे डिज़ाइन बनाना, पीतल के कुछ नए नए सामान बनाना, ये बहुत फेमस है वहाँ का। पटोला बुनाई, ये शायद आपने बहुत कम सुना होगा, पटोला जो बुनाई है ये गुजरात में बहुत ज़्यादा फेमस है। बंडाना डिज़ाइन, इनके मुझे चित्र बहुत ज़्यादा अच्छे से नहीं मिल पाए हैं और मैं यहाँ पे लगा नहीं सकता क्योंकि कॉपीराइट का इशू आ जाता है कभी-कभी, तो मैं नहीं लगा रहा यहाँ पे। बंडाना डिज़ाइन कहाँ फेमस है? राजस्थान और गुजरात में, ठीक। लकड़ी पर नक्काशी की अगर बात करते हैं तो ये कहाँ पे है? सहारनपुर में। बहुत लकड़ी का बहुत काम होता है, लकड़ी की मूर्ति बनाना छोटी-छोटी या फिर उनके खेल के सामान बनाना, ये सब सहारनपुर यूपी। पिथौड़ा, पिथौड़ा एक कला है, अब क्या है इसमें मुझे नहीं पता बहुत ज़्यादा, बट ये मध्य प्रदेश की एक पारंपरिक कला है। जामदारी बुनाई पश्चिम बंगाल। तो ये सब चीज़ें आप देखो, मैंने बना दिया है, आपके लिए कंटेंट तैयार कर दिया है, आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और इनका रिवीजन करके जाइएगा प्लीज़, क्योंकि पेपर में आएगा। अब बात करते हैं चैप्टर नंबर, लेसन नंबर 24, यानी कि दूर देश की बात। लास्ट चैप्टर शायद है, मुझे देखता हूँ है कि नहीं। मलयालम में चाचा को चिटप्पन कहा जाता है। मलयालम जो भाषा है हमारी, उसमें चाचा को चिटप्पन कहा जाता है और मलयालम में चाची को कुंजमा कहा जाता है। चिटप्पन, कुंजमा, ठीक, याद हो गया। अबू धाबी, यूनाइटेड अरब इमीरात, तो ये की राजधानी है। जो अबू धाबी है यूएई की है, सॉरी यूएई, ठीक है, यूनाइटेड अरब एमिरेट की राजधानी है और वहाँ की जो मुद्रा है वो दिरहम है। अगर आप किसी देश की बात कर रहे हैं तो वहाँ की कम से कम एक राजधानी क्या है, एक राजधानी, एक ही राजधानी होती है मोस्टली देशों की, और उनकी मुद्रा क्या है, कम से कम दो या तीन चीज़ों के बारे में आप डिस्कस ज़रूर कर लो, है ना, क्योंकि बच्चों को तभी तो समझ में आएगा कि यार हमारे देश में चीज़ें ऐसी हैं, वहाँ पे कैसे होंगी। थोड़ी सी उत्सुकता अंदर आती है तो उस उत्सुकता को दूर करना आपका काम है, या बच्चे से किसी दूसरे से पूछने के लिए आप प्रेरित करें, ये भी तो हम बार बार बात कर रहे हैं ना। यहाँ पर पानी की बहुत कमी है भाई। अबू धाबी आप देखते हैं भाई पूरा रेगिस्तानी इलाका है, शुष्क जलवायु और रेगिस्तान है, सूखा रेगिस्तान है पूरा, है ना, और बहुत मतलब गर्मी वाला इलाका है। एक तो आर्द्र आर्द्र नहीं, मतलब एक ठंडे होते हैं, एक शुष्क होते हैं, तो यहाँ पे सूखा वाला है, बहुत गर्मी होती है। पानी जो है वहाँ पे खनिज तेल से भी महंगा है, क्योंकि वहाँ पे जो धरातल के नीचे हम लोग के यहाँ क्या है, पानी मिलता है, वहाँ पे क्या मिलता है, तेल। तो भाई जब नल से नल मान लो लगा दें वहाँ पे तो उनके नल से तेल निकलेगा, तो भाई पानी कहाँ से मिलेगा? तो उनके लिए पानी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि बिना पानी के भाई इंसान जिंदा नहीं रह सकता, है ना, सिंपल बात है। ज़्यादा से ज़्यादा सात जिंदा रह लोगे, उसके बाद तो मर ही जाओगे। तो भाई पानी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है उनके लिए, महंगा है इसलिए, ठीक है, तेल के कुएँ पाए जाते हैं। दूसरी चीज़ जो इंपॉर्टेंट वहाँ पे है, खजूर की खेती की जाती है वहाँ पे, और कोई भी खेती नहीं होती, खजूर ही जो ऐसा है जिसको पानी की आवश्यकता कम थोड़ी होती है, तो खजूर की खेती बम्पर की जाती है वहाँ पर, ठीक है। तो अब देखते हैं आपका क्या है, बिल्कुल चैप्टर हमारा हो चुका है खत्म, सॉरी पूरी बुक खत्म हो चुकी है। इतनी इंपॉर्टेंट चीज़ें थी, जितनी बड़ी वीडियो है आप प्लीज़ करके पूरी देख लेना। अगर आपने थर्ड क्लास की जो ncert है उसकी वीडियो नहीं देखी है, आप उसको भी देख लीजिए। थर्ड फोर्थ फिफ्थ कंप्लीट कर लो, आप मान के चल सकते हो कि आपका बीस नंबर तो आपका बीस से ऊपर, मैं बाईस तेईस की बात कर रहा हूँ, बाईस तेईस नंबर आपके कंप्लीट हो जाते हैं, क्योंकि भाई pedagogy तो पूरी यहाँ पे क्लियर ही हो जानी है। पंद्रह नंबर वो पूरे क्लियर हो गए आपके, बचे आपके सात आठ जो क्वेश्चन हैं वो भी यहीं से आ जाएंगे। अब जो बाकी सात आठ बचे हैं वो आप कहीं और से कर लीजिए, आपकी बुक खरीदनी पड़ेगी आपको, वहाँ से देख सकते हैं, है ना, या आपके मेरे चैनल पे आ सकते हैं। तो भाई चैनल का नाम क्या है, teacherify. और सॉरी मैं बोल बोल गया यार, थैंक्स फॉर वॉचिंग। अगर आप वीडियो में पूरी देख ली है या यहाँ तक आ चुके हैं तो थैंक्स फॉर वॉचिंग, और चैनल को सब्सक्राइब कर देना, है ना, मोर वीडियोस के लिए, क्योंकि और भी कंटेंट आने वाला है। और जैसे कि सुपर टेट आने वाला है फिर से, अभी फिर से यूपी टेट आने वाला है, फिर से टेट आएगा, ऐसा ही साइकिल चलता रहेगा और वीडियोस आती रहेंगी। तो चैनल से जुड़ने का आपको यही फ़ायदा मिलने वाला है, तैयारी यहाँ ढंग से होगी। अगर वीडियो पसंद आ गई है तो भाई लाइक कर देना, शेयर कर देना हर ग्रुप में, जैसे कि हर चीज़ क्वेश्चन भेजते हो वैसे ही मेरी वीडियो भी शेयर कर देना, है ना, साथ में ग्रो करेंगे हम लोग ना। तो चलो भाई अगली वीडियो मिलेंगे, तब तक के लिए गुड बाय। बस पढ़ाई करते रहो, ध्यान रखो, पढ़ाई करोगे तभी कुछ मिलेगा, वरना भाई कुछ नहीं रखा है, कुछ भी नहीं, सिंपल बात है। तो मैं हूं अनुपम राज, मिलेंगे अगली क्लास में, तब तक के लिए गुड बाय।